स्रीज आप 3-dimensional geometry के 13 वीडियो में स्वागत है मैं इस वीडियो में askew lines and shortest distance between two lines के बारें बताऊंगा 3-dimensional geometry पर इसके पहले मैं 12 वीडियो अप्लोड कर चुका हूँ description में उसका link मिल जाएगा आप वहाँ से उसको देख सकते हैं या उपर आ रहे हैं i button को भी प्रेस करके 3-dimensional geometry के playlist में जा सकते हैं तो हाई friends आप देख रहे हैं YouTube चैनल M.A. Classes मैं हूँ सुनिल कुमार इस चैनल पर मैं mathematics का ही वीडियो ले करके आता हूँ आप यदि मेरे चैनल पर पहली बारा हैं या अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं कियें तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लिजे और bell icon को भी on कर लिजे ताकि latest video का update आप तक पहुँचते रहें यदि वीडियो पसंद आता है तो अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर सेयर किजिएगा लाइक किजिएगा और कमेंट करके अपना feedback अवस्चत दीजिएगा तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को मेरे channel के वीडियो देखने के लिए रेख math classes को क्लिक करें m每 class को क्लिक करने के साथ home page पिल जाएगा अप playlist में जाए प्लेएलिस्ट में आपको different topics का वीडियो मिर जागा आप जिस topic के वीडियो देखना चारते एं उस पर क्लिक करें जैसे आप Simplex Method का वीडियो देखना चाहते हैं उस पर क्लिक करें आप Simplex Method पर जो भी वीडियो या आपके सामने आ जाएगा आप उसको देख सकते हैं Friends हम लोग सबसे पहले देखते हैं Askew Line क्या है Askew Line को समझने के पहले आप देखिए Plane पर हम लोग 2 Line लेते हैं जैसे बूर्ड एक Plane है इस Plane पर अगर हम लोग कोई भी दो Line अगर हम लोग ड्रॉब करते हैं तो वो Line या तो पैरलल होगा जैसे इस तरीके से यह पैरलल या फिर अगर पैरलल नहीं है तो वह क्या होगा एक दूसरे को इंटरसेक्ट करेगा जैसे ऐसा लाइन है यह एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रहा है तो यह पॉसेबिलिटी हो सकता है ध्यान दिजेगा एक कुंसाइट भी कर सकता है दो लाइन जो है वह एक दूसरे को कुंस तो इसलिए हम लोग इसको अलग से consider नहीं कर रहे हैं तो प्लेन पर अगर हम लोग दो लाइन ड्रॉ करेंगे तो निस्चित रुप से वह या तो पैरलल होगा या इंटरसेक्ट करेंगा ऐसा नहीं होगा कि ना तो पैरलल हो ना ही इंटरसेक्ट करें जैसे आप अगर सोच र औरा इधर इंफिनिट इंपिनीटि तक यह ओनि है तो यह दिलाइन सेग्मंड नहीं मैं लाइन की बात करता है हुध एधर भी आगे बढ़ेगा और यह आगे बढ़ेगा तो पहीं ना कहीं थो इंटरसेक्ट करेंगे थो नि सित्व रुप से इस वह पहीं नहीं चुर से और अगर intersect नहीं करता है तो निस्यत रुप से वो क्या होगा पैरलल होगा तो यही दो possibility है plane पर अगर हम लोग line लेते हैं तो लेकिन a space में एक और possibility है a space में जो दो line लेंगे वो या तो parallel होगा या intersect करेगा या फिर ना तो intersect करेगा ना ही parallel होगा तो अगर कोई दो line a space में ऐसा हो जो ना तो intersect करेगा और ना ही parallel हो वैसे line को हम लोग a skew line करते हैं कैसे यह possible होगा जरा इसके बारे में समझीए यह देखिए हम लोग एक cube लिए हुए हैं और cube का जो उपर का surface है उस face में हम लोग 2 point को मिलाए हैं एक diagonal बनाए हैं उपर वाले face का और नीचे वाले face में भी हम लोग 2 point को मिला दी हैं और एक diagonal बनाए हैं तो यह दोनो line के बारे में समझीए जो black color का line है तो इस line के बारे में देखिए कि ये line ना तो कभी intersect करेगा और ना ही कभी वो parallel है ये दोनों line जो है वो ना तो parallel है आप देख पा रहे होंगे कि ये parallel भी नहीं है और ये intersect भी नहीं करेगा क्योंकि एक उपर वाले surface से जा रहा है और एक नीचे वाले surface से जा रहा है तो यह कभी भी intersect नहीं करेगा और नहीं यह parallel है तो ऐसे line को ही हम लोग क्या कहते हैं askew line कहते हैं आप देख रहे हैं यह यह दोनों line जो है वो ना तो parallel है और नहीं intersect कर रहा है तो ऐसे line को ही हम लोग कहते हैं askew line तो 3D space में अगर हम लोग 2 line ले ले जैसे आप ये देखिए ये दोनो लाइन ये ना तो parallel है और नहीं intersect कर रहा है ये नीचे से गिया है और ये इसके उपर से जा रहा है तो कभी भी intersect नहीं करेगा ये नीचे से cross कर गया तो यह parallel हो गया आप देखिए इसको यह parallel हो गया और यह एक plane पर आ जाएगा जब यह parallel हो गया है तो इसको ऐसा समझी है कि दोनों parallel है तो यह इस plane पर आ गया आप देख पा रहे होंगे मेरे hand में यह आ गया तो यह दोनों अगर line parallel है तो जरूर एक plane पर आ जाएगा आप कहीं कहीं पर भी रखिए मान लीजे ऐसे रख लेते हैं हम लोग इस तरीके से रख लेते हैं तो इस तरीके से रख लेते हैं तो ये भी एक plane पर आ जाएगा अगर दोनों parallel कर दिये तो और लेकिन अगर ऐसा गिया है तो यह नीचे से चला गिया और यह उपर से चला गिया तो कभी भी एक plane पर नहीं आएगा जैसे मैं अभी cube में दिखा रहाता है वो दोनों एक plane पर नहीं था तो वो कभी भी एक plane पर नहीं आएगा तो ऐसे line को ही हम लोग a skew line करते हैं और a skew line कभी भी किसी same plane पर नहीं होगा co-planer नहीं होगा जब भी होगा तो वो 3D में अलग-अलग plane पर होगा space में कहीं पर अलग-अलग plane पर होगा तो वैसे line को skew line करते हैं तो अब skew line का यह definition देखिए कि definition क्या है कि two straight line in a space which are neither parallel nor intersecting are called skew lines दो straight line ले रहे हैं अस्पेस में ले रहे हैं जो ना तो parallel है ना ही intersect कर रहा है तो वैसे line को हम लोग skew line कहेंगे जैसे मैं अभी बता रहा था और skew lines are those lines which do not lie in the same plane कभी भी दो skew lines जो है वो एक ही plane पर नहीं आएगा अभी मैं जो क्यूब में बताया है कि ऊपर वाले plane पर था एक नीचे वाले plane में था तो कभी भी same plane पर नहीं आएगा अगर वो same plane पर आता है तो उने से तरुप से या तो parallel हो जाएगा या intersect कर जाएगा तो skew lines कभी भी co-planar नहीं होता है अब जरा देखिए जब co-planar नहीं है तो क्या हम लोग plane पर figure बना सकते हैं plane पर figure नहीं बना सकते हैं क्योंकि skew lines तो कभी भी same plane पर नहीं आता है लेकिन फिर भी मैं समझाने के लिए plane पर जब figure बनाओंगा तो इस तरीके का कोई figure बना दूँगा तो यह क्या हुआ यह मत समझिएगा कि यह आगे बढ़ेगा तो intersect पर जाएगा क्योंकि पहले ही मैं बता चुका हूँ कि skew lines co-planar नहीं होता है co-planar नहीं होगा तो एक ही plane पर figure हम लोग बना नहीं सकते हैं तो यह आप सिर्फ imagine किजिए कि यह नीचे से गया है इस तरीके से और यह उपर से आया है इस तरीके से इस तरीके से यह plane है ऐसा है तो इस तरीके से यह नीचे से चला गया और यह उपर से आ गया तो ऐसा हम लोग figure बना देंगे लेकिन आप इसको यह मत समझिएगा कि यह और यह आगे बढ़ेगा तो इंट्रसेक्ट कर जाएगा क्योंकि प्लेइं हम लोग समझाने के लिए फिगर बनाएंगे तो इस तरीके का फिगर बना सकते हैं तो या फिर कुछ इस skew line co-cleanar नहीं होता अब हम लोग देखते हैं लाइन ओफ सॉटेश्ट डिस्टेंस क्या है इफ एलवन एन एलटु आट्व स्क्यू लाइन देन देर इज वन एन वन ली वन लाइन पर्पेंडिकुलर तो इच आफ दे लाइन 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 ला उपर से गया है अब एक ऐसा लाइन होगा जो दोनों पर पर्पेंडिकुलर होगा वह सिर्फ एक ही लाइन होगा जो दोनों लाइन पर पर्पेंडिकुलर होगा कैसा लाइन होगा देखिए इस तरीके से यह जो आप लाइन देख पा रहे होंगे कि यह जो लाइन है यह द दोनों पर परपेंडिकुलर है उसी लाइन को कहते हैं लाइन आफ सॉटेस्ट डिस्टेंस मैं फिगर बना रहा हूं लेकिन फिगर प्लेन पर बनाया नहीं जा सकता है लेकिन फिर मैं यह एक समझाने के लिए बना रहा हूं जैसा सपोज कि एक लाइन यह है और एक दूसरा जो है हम लोग ऐसा ले रहे हैं तो यह जो लाइन है दोनों अस्क्यू लाइन है सपोज कर लिजे एक लवन है और दूसरा लटू है एक ऐसा लाइन हम लोग ड्रॉ करेंगे जो दोनों पर पर परपेंडिकुलर है जैसा भी हम लोग मार्कर से हम लोग बात कर रहेते तो यह यह जो line है वो दोनों पर perpendicular है इसी line को हम लोग कहते है line of shortest distance तो मैं यहाँ पर यही बता रहा था कि L1 और L2 दो skew line है then there is one and only one line perpendicular to each of the lines L1 and L2 L1 और L2 पर एक ही line ऐसा होगा जो दोनों पर perpendicular होगा and it is known as the line of shortest distance इसी line PQ को क्या कहते हैं हम लोग line of shortest distance कहते हैं अब यह हुआ line of shortest distance अब 2 line के बीच कPA shortest distance क्या होता है इसके बारे मत समझते हैं तो shortest distance means क्या हुआ अगर डो-line parallel है तो डो-line parental है तो दोनों के बीच का distance हमिशा सेम होगा अगर यह point अगर हम लोग यहाँ पर ले ले और यहां से perpendicular ड्रॉ कर दें तो यहीं shortest distance होगा इस line पर कोई भी point लेंगे और वहां से perpendicular ड्रॉ कर देंगे तो हमेशा दो line के बीच का distance same होगा और यही हो जाएगा shortest distance दोनों line के बीच का यह माल लिजे एक line है l1 और दूसरा line है l2 दोनों के बीच का shortest distance हो जाएगा हमेशा सेम है अगर दो line intersect कर रहा है तो intersect कर रहा है तो उसका shortest distance कैसे निकालेंगे दोनों line के बीच का सबसे कम दूरी तो सबसे कम दूरी देखे यहां पर जो दूरी है माली जी अगर यहां और यहां लेते हैं तो दूरी इतना है यहाँ पर और कम हो गया यहाँ पर और कम हो गया यहाँ पर क्या हो गया जीरो तो अगर दो line intersect करता है तो उसका shortest distance जो है वो हो जाएगा 0 दो line अगर parallel है तो यहाँ कोई भी point लेंगे और वहाँ से perpendicular draw कर देंगे तो वो shortest distance हो जाएगा लेकिन अगर a skew line है तो उसका shortest distance क्या होगा जैसे अगर आप देखें यह a skew line है तो यह a skew line का shortest distance क्या होगा इसका shortest distance निकालने के लिए हम लोग क्या करेंगे दोनों a skew line पर एक perpendicular draw करेंगे और कि Line of shortest distance और इसके बीच का जो distance होगा इसी को कहते हैं हम लोग shortest shortest distance between two lines आनि कि यहां पर जो perpendicular ड्रॉकिये हैं पी और क्यू तो इसी distance को हम लोग क्या कहेंगे यह जो पी क्यू का जो distance आएगा वही length of shortest distance हो गया shortest distance का यह length निकल गया या इसको कह सकते हैं shortest distance between two lines L1 and L2 तो यहां पर हम लोग पढ़ेंगे कि अगर दो line का vector equation या Cartagen equation दिया हुआ है तो यह shortest distance कैसे निकालते हैं लाइन का अगर vector equation दिया हुआ या Cartagen equation तो यह shortest distance निकालते कैसे क्या निकालने का तरीका है तो चलिए उसका formula हम लोग पहले देखते हैं हम लोग पहले vector equation के बारे में बात करते हैं कि माल लेते हैं कि दो line है let L1 and L2 be two lines whose equations are एक line L1 है जिसका vector equation है R equal to A1 plus lambda B1 और दूसरा जिक जो line है L2 जिसका vector equation है R equal to vector A2 plus mu vector B2 तो ये दोनो line का equation हो गया ये vector equation है अब ये यहाँ पर ज़रा समझे कि अगर line का equation R equal to A plus lambda B अगर है तो ये क्या बता रहा है जैसे समझे ये जो line होता है वो एक fixed point से pass करता है जिसका position vector A होता है और ये vector B के parallel होता है ये vector B के parallel होता है तो ये जो equation लिखा हुआ है उस equation में ये point बताता है जहां से ये line pass करता है उसका position vector और B बता रहा है यह लाइन जिस विक्टर के पैरलल है उस विक्टर के बारे में बता रहा है तो यहाँ पर भी आप देख पा रहे होंगे कि दो जो लाइन का एक्कोईशन लिखे हैं हम लोग a1 प्लस लिबडा b1 मतलब यह लाइन a1 पॉइंट से पास कर रहा है इसका पोजिशन विक्टर के पारलल है एक दूसरा लाइन ले रहे है जो पॉइंट से पास कर रह dirig इसका पॉसिशन विक्टर ्क्टर एक लाइन तो यह दो लाइन का एक है अवसको ल्च होग देते हैं और इसको जो है वो L2 कह रहे हैं, यहाँ पर L1 लिख देते हैं और यह जो है वो L2 लिख रहे हैं, तो L1 एक line हो गया और दूसरा line L2 हो गया, यह skew line है सपोज कर लिजे, एक दूसरे के उपर से गया है, और यह line ऐसा है जो दोनों पर perpendicular है, L1 पर भी और L2 पर भी perpendicular है, तो यह line of shortest distance हो गया, और यह जो link होगा PQ इसी को हम लोग कहेंगे shortest distance between two skew lines L1 and L2, तो L1 का equation यहाँ पर हम लोग लिखे हैं, और L2 का भी equation लिखे हैं, अब इसका अगर shortest distance निकालना है, तो shortest distance निकालने का formula है, the shortest distance between skew lines L1 and L2 is given by कैसे निकलता है, यह PQ ही shortest distance होगा, तो PQ निकालेंग कैसे, यह जो दोनों line जिसके parallel था, B1 और B2, उसका cross product करेंगे, B1 विक्टर और B2 विक्टर का cross product करेंगे, और जिस point से pass कर दा था, उसका difference करेंगे, A2 minus A1, और यह दोनों का dot product कर देंगे, और फिर divide कर देंगे, B1 cross B2 के modulus से, और फिर इसका mod डेलेंगे, मिन्स यहाँ पर positive value जो भी value आएगा, अगर negative आता है, तो negative नहीं देंगे, हम लोग positive कर देंगे, modulus है, तो इसका positive value बना देंगे, अगर negative आता भी है, तो positive बना देंगे, तो यह जो formula, इस formula का use करके, हम लोग shortest distance निकाल सकते हैं, बढ़ा आसानी से निकल जाता है, कोई भी से problem नहीं है, क्योंकि ह हम लोग दो vector का cross product निकाल लेंगे, फिर दोनों का difference निकाल लेंगे, dot product कर देंगे, और इसके modulus से divide कर देंगे, फिर उसका magnitude ले लेंगे, absolute value लेंगे, तो जो भी value आएगा, वही shortest distance हो जाएगा, चलिए देखते हैं, एक सवाल से, समझते हैं कि कैसे shortest distance निकाल लेंगे, अगर line का equation दिया हूए हो तो, हम लोग एक question ले रहे हैं, कि find the shortest distance between the following pair of lines, which vector equations are this, ये दो vector equation दिया हूए, line का, दो line का equation दिया हूए है, अब इसके बीच का shortest distance निकालना है, तो हम लोग कैसे लिखेंगे, जरा देखें, सबसे पहले हम लोग formula लिख जाते हैं, we know that the shortest distance between the lines are equal to vector a1 plus lambda vector b1 and vector r equal to vector a2 plus mu vector b2 is given by, ये दो line का अगर equation दिया हूए है, तो इसका shortest distance का formula हम लोग भी पढ़ चुके हैं, मैं b1 cross b2 को पहले लिखा था और a2 minus a1 को बाद में लिखा था, आप उल्टा भी लिख सकते हैं, कोई फर्क नहीं परता है, क्योंकि dot product जो होता है, वो community होता है, a dot आप b लिखिये, या फिर b dot a लिखिये, दोनों equal होता है, तो ये b1 cross b2 को पहले भी लिख सकते हैं, या b1 cross b2 को बाद में ये उल्टा कर सकते हैं, तो कोई फर्क नहीं परता है, क्योंकि dot product जो होता है, वो community होता है, अब आगे बढ़ते हैं, तो ये पहले formula हम लोग लिख जाएं तो इसको compare करेंगे with the equation r equal to a1 plus lambda b1 and r equal to a2 plus mu b2, इससे हम लोग compare करके a1, b1, a2, b2 का value निकाल लेंगे, फिर उस formula में put कर देंगे, तो देखिए, ये दो line का equation यहाँ पर दिया होता है, वो दोनों line का equation लिख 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 लिएं और इसको compare कर रहे हैं, इससे और अब जिरा समझेए, इसको first से compare किजिए, r equal to a1 plus lambda b1, r equal to a1 plus lambda b1 से compare कर रहे हैं इसको, तो r equal to a1 plus lambda b1, a1 के जगह ये है और b1 के जगह ये है, तो ये compare करके हम लोग लिख जाते हैं, यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ, a1 equal to, a1 देखें ये a1 क्या है, a1 का value r equal to a1 plus lambda b1, a1 का value I plus 2J plus 3K तो मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ I cap plus 2J cap plus 3K cap और B1 equal to क्या होगा यह भी मैं लिख जा रहा हूँ B1 equal to 2I cap plus 3J cap plus 4K cap यहाँ पर है 2I cap plus 3J cap plus 4K cap फिर दूसरे equation second equation को हम लोग R equal to A2 plus mu B2 से compare करते है R equal to A2 plus mu B2 A2 के जगह यह हो गया B2 के जगह यह हो गया तो A2 का value यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ A2 का value कितना है आप देखे 2I cap plus 4J cap plus 5K cap 2I cap plus 4J cap plus 5K cap और फिर हम लोग B2 का value यहाँ पर लिख जाते हैं तो B2 का value mu B2 B2 के जगह 3I cap plus 4J cap plus 5K cap तो यह है 3i cap plus 4j cap plus 5k cap अब हम लोग shortest distance का जो formula है उस formula का यूज़ करेंगे तो उसके लिए क्या करेंगे सबसे पहले a2 minus a1 निकाल लेते हैं Now a2 minus a1 a2 का value पता है 2i cap plus 4j cap plus 5k cap और minus a1 a1 का value है i cap plus 2j cap plus 3k cap Now यह हम लोग क्या करते हैं अब दोनों को subtract करते हैं 2i minus i 4j minus 2j 2j फिर 5k minus 3k this becomes 2k अब हम लोग क्या करेंगे b1 cross b2 का cross product निकाल लेंगे b1 और b2 का cross product तो b1 का value put करते हैं This is 2i plus 3j cap plus 4k cap और cross product फिर b2 का value put करते हैं This is 3i cap plus 4j cap plus 5k cap Now we shall find cross product of these two vectors कैसे cross product निकालते हैं आप लोग को पता होगा कि इसके लिए determinant का यूज करते हैं यहाँ पर i cap, j cap और k cap लिखते हैं और इसके बाद पहले first vector का component लिखते हैं 2, 3 और 4 फिर second vector का i, j, k का coefficient लिखते हैं 3, 4 और 5 अब इस determinant को हम लोग expand कर लेते हैं तो expand करने के लिए पहले हम लोग i यहाँ पर लिखते हैं i के साथ क्या लिखेंगे इस row और इस column को छोड़ देंगे 3, 5, 15 और minus 4, 4, 16 फिर minus j लिखेंगे बीच वाला जो है वो j minus में होता है तो minus j लिखेंगे और इसके साथ ये row और ये column को छोड़ देंगे 2, 5, 10 और minus 3, 4, 12 फिर plus k, k के बारे में आप यहाँ पर क्या लिखेंगे k के साथ तो इसको और इसको छोड़ देंगे 2, 4, 8, minus 3, 3, 9 तो देखें ये आरहा है 15, minus 16, minus i cap 10, minus 2, minus 2, minus 2, minus plus हो जाएगा 2 j और 8, minus 9, minus k cap तो ये हो गया b1 cross b2 तो अब इसका modulus भी हम लोग निकाल लेंगे b1 cross b2 का modulus कैसे निकालते हैं coefficient की square का sum का root अंडर तो minus 1 का hall square plus 2 square plus minus 1 का hall square ये आप देखें क्या आ रहा है minus 1 का hall square 1 plus 4 plus 1 means ये आ जाएगा root अंडर 6 अब हम लोग shortest distance का formula निका यूज करते हैं तो लेकिन हम लोग एक काम और पहले कर लेते हैं a2 minus a1 dot b1 cross b2 ये हम लोग निकाल लेते हैं इसका भी ज़रत पड़ेगा अभी formula जो यूज करेंगे इसमें तो a2 minus a1 का value हम लोग लिखे हैं i cap plus 2j cap plus 2k cap dot फिर b1 cross b2 का value भी निकाल के रखे हैं minus i cap plus 2j cap minus k cap अब ये दोनों का dot product कर रहे हैं तो dot product के लिए ये 1 को minus 1 से multiply करेंगे तो minus 1 आएगा 2 को 2 से multiply करेंगे तो 4 आएगा और 2 को फिर minus 1 से करेंगे तो minus 2 आएगा तो ये क्या आगिया 4 minus 3 आनि की 1 आगिया अब हम लोग shortest distance निकाल लेंगे तो shortest distance के लिए देखिए यहाँ पर मैं लिख रहा हूं तो अब हम लोग लिखेंगे therefore shortest distance equal to क्या formula होता है mod of b1 sorry a2 minus a1 dot b1 cross b2 divided by mod of b1 cross mod of b2 ये हो गया अब इस formula में put कर देंगे तो उपर का value निकाल के रखेंगे इसका value 1 है और इसका value भी निकाल के रखेंगे, mod of b1 cross b2 का value भी निकाल के रखेंगे, root under 6 है और इसका फिर modulus आनि ये आ रहा है 1 by root under 6 तो इस तरीके से अगर victor equation दिया हुआ रहे तो हम लोग दो line के बीच का shortest distance निकाल सकते है तो friends एक Cartagen equation अगर दिया हुआ रहता है तो भी हम लोग कैसे निकालते हैं उसके बारे में मैं next video में बताऊंगा, ये victor equation के बारे में हो गया और next video में हम लोग Cartagen equation का देखेंगे, कि दो line का अगर Cartagen equation दिया हुआ तो कैसे उसके shortest distance निकाल लेंगे, उसका formula उससे related problem को इस video में बस यहीं तक, ये video आपको कैसा लगा, comment करके आप जरूर बताएं और अगर video पसंद आता है तो अपने friends के साथ share करेंगे, like करेंगे इस video को देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत द्यान्यवाद, thank you